ये चैनल केवल मनुरंजन के लिए है हम किसी भी तरह के अंश्रद्धा को बढ़ावा नहीं देते ये कहानी है जगदीश की 19 साल का जगदीश एक छोटे से गाव में अपने माता पिता के साथ रहता था जगदीश के कई दोस शहर जाकर अच्छा काम करते थे उन में से एक दोस ने जगदीश को सलह दी कि वो भी उसके साथ शहर में जाकर काम ढूंडे जगदीश के दोस्त ने बताया कि शहर में गाउ की मजदूरी से भी ज़ादा पैसे मिलते है जगदीश को अपने दोस्त की बात सही लगी और वो उसके साथ शहर चला गया जगदीश के दोस्त ने उसे एक जगह वाच्मेन की नोकरी दिलाई और ये जगह थी मुर्दा घर वो भी नाइट शिफ्ट जगदीश को इस बात से ज़ादा फर्क नहीं पड़ रहा था क्योंकि यहाँ पर उसे अच्छी खासी तनख्वा मिल रही थी जगदीश जानता था कि उसे कही और रात के दस घंटे ड्यूटी करके इतनी अच्छी तनख्वान नहीं मिलेगी जगदीश का काम का पहला दिन था जगदीश की ड्यूटी रात के नौ बज़े से लेकर सुभ़ साथ बज़े तक की थी जगदीश ठीक दस मिनट पहले वहाँ पहुचा और वहाँ के मौनिंग शिफ्ट वाले वाच्छ्मेन चाचा से मिला उन्हें ने जगदीश को देखते ही कहा तो तुम आ गए नए वाच्छ्मेन तुम्हारी उम्र तो बहुत कम लगती है कतने साल के हो तुम चाचा जी मैं अठारा साल का हूँ घर के हालत ठीक नहीं है इसलिए गाव से शहर पैसे कमाने के लिए आया हूँ अच्छी बात है पर तुम यहाँ नए हो इसलिए एक चेतावनी देना चाहूँगा तुहारी ड्यूटी मुर्दा घर के बाहर है इसलिए सिर्फ बाहर भी ध्यान देना अंदर क्या होता है क्या नहीं होता कैसी आवाजे आती है ये देखना तुहारा काम नहीं है ये सब देखने के लिए अंदर बहुत सारे लोग है चाहे कुछ भी हो जाए अंदर जाने की ज़रूरत नहीं है खास कर रात के बारा बज़े के बाद जगदीश को उनकी बाते थोड़ी अजीब ज़रूर लगी लेकिन जगदीश को ये पता था कि मुर्दा घर को लेकर लोग अंधविश्वास पालते हैं इसलिए जगदीश हामे सिर हिला कर अपनी युनिफॉर्म पहन के चला तभी उसने अंदर से एक अजीब सी आवाज सुनी मानो अंदर कोई लौकर के लोहे के दर्वाजे पे कुछ पटक रहा हो जगदीश ने अपनी वाच्मेन वाली छड़ी उठाई और सीधा अंदर भागा अंदर जाते ही जगदीश ने सारी लाइटे जलाई और उसने अपने सामे जो देखा तो वो डर गया अंदर बड़े बड़े बैक्स में कई सारी लाशे थी और उन में से एक लाश सबसे ज़ादा गेनों नी थी उसे देखकर जगदीश को उल्टी आने लगी वो सीधा मुर्दा घर से बाहर भागा जगदीश को अब एसास हुआ आखिर क्यों उसे अंदर जाने से मना किया गया था रात के ठीक बारा बज रहे थे अब जगदीश को नीद आने लगी जगदीश की आग लगी ही थी कि तभी उसने फिर से आवाज सुनी इस बार जगदीश ने तै कि वो अंदर नहीं जाएगा बलकि बाहर से ही अंदर जाक कर देखेगा कि आखिर माजरा क्या है जगदीश ने अपनी बॉच्मेन वाली चड़ी उठा और मुर्दागर की खेडकियों से अंदर जाकने लगा अंदर जाकते ही जगदीश ने देखा कि एक आदमी मुर्दागर की लॉकर को खोल कर उन लाशों के साथ कुछ कर रहा है जगदीश ने उसे देखते ही आवाज उठाई एई! कौन हो तुम? अंदर क्या कर रहे हो? उस आदमी ने पलट कर नहीं देखा बलकि वो उसे अंसुना करके दूसरे लॉकर खोलने लगा जगदीश भागते हुए अंदर गया और उसने उस आदमी का कॉलर पकड़ा तब जगदीश ने देखा कि वो आदमी कोई और नहीं बलकि वही सड़ी हुई लाश है जिसे देखकर वो उल्टिया कर रहा था जगदीश डर के मारे जोर से चिलाया वो आदमी अजीब तरह से हसते हुए उसकी तरफ बढ़ने लगा जगदीश अपनी जान बचाने के लिए वही सरजरी रूम के अंदर भागा और उसने उस रूम का दरवाजा अंदर से बंड कर लिया जगदीश ने कापते हुए अपनी जेब से अपना फोन निकाला और उसके दोस को फोन किया उसके दोस को पहले तो कुछ समझ में नहीं आया उसने उसे शांत करते हुए उसके साथ क्या क्या हुआ ये पूछा और जब जगदीश ने उसके सारी बात बताई तो उसके दोस ने उसे उसी कमरे के अंदर रुक कर उसका इंतजार करने को कहा जगदीश ने फोन रखा ही था तभी कोई जोर से उस कमरे का दर्वाजा खटखटाने लग जगदीश ने ये आवाज अंसुनी कर दी और उसने अपने कान बन कर लिये लेकिन फिर जगदीश धीरे से पीछे मुड़ा और उसके पीछे वही डराओना आदमी बैठ अप हुआ था तुम्हें क्या लगता है मैं आ नहीं आ सकता जगदीश फिर से भागते हुए उस कमरे से बाहर आया और इस बार उसके सामने जो नजारा था उसे देखकर जगदीश के दिल के थड़कर लुग गई लुकर वाले कमरे में सारी डेट बॉडिज अपने लुकर से बाहर आ चुकी थी जगदीश ने पीछे मुड़कर भागने की सूची लेकिन इस बार उसके पीछे वही घिनोनी चहरा वाला आदमी खड़ा था बटाओ उन सब ने उसे चारों और से घेर लिया और जानवरों की तरह उस पर तूप पड़े कई सारे लोग एक जगह गेरा बनाए खड़े थें थोड़ी देर बाद जगदीश का दोस हाफ्ते हुए वहाँ पहुचा तो उसने देखा सुनिए, सुनिए, क्या आपने मेरे दोस को देखा क्या? वो यही नाइट वाच्मेन का काम करता है और वो सब लोग उसकी तरफ पर और वो चिलाया क्योंकि वो सब के सब लाशे थी उसका दोस वही नीचे जमीन पर पड़ा था और अब शायद उसकी बारी थी अगले दिन जब वहाँ पर काम करने बाले बागी करमचारी पहुँचे तो उन्होंने देखा अरे, ये नया वाच्मेन कहाँ चला गया है? और ये क्या? ये सारे लाकर्स किसने खूले छोड़ दिये? वो एक के बाद एक सारे लाकर्स बंद कर रहा था तभी उसने एक लाकर्स के अंदर दो नई लाशे देखी एक लाश थी जगदीश की और दूसरी लाश थी उसके दोस्त की जो कई हिस्सों में कठी हुई थी अरे, सहेव, ये वाच्मेन तो मर गया यदि आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि हमारे सारे निउस स्टोरी आप सबसे पहले देख सकें अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक करें और हमें कमेंड करके ये बताएं कौन सा पार्ट आपको बहुत पसंद आया और अपने दोस्तों के साथ शेर करना ना भूले आप हमें फेस्बूक और इंस्टाग्राम पेश पर भी फॉलो कर सकते हैं अधरेट स्कल्टेल्स